हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सब लोग and thanks for watching my channel. तो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे YES BANK के प्राइस चार्ट के बारे में, क्योंकि यहाँ पे एक पॉसिबिलिटी है ब्रेकआउट होने की। यहाँ पे एक रेंज ब्रेकआउट है जो कि हो सकता है, होने वाला है, ठीक है, लेकिन प्रोबेबिलिटी यह है कि हो सकता है, क्योंकि इस शेयर का रिकॉर्ड रहा है कि जब भी ये ऊपर की तरफ जाता है उसके बाद नीचे आ जाता है, बहुत सारी उम्मीदों पे पानी फिर जाता है। तो देखिए प्रॉब्लम ये है ना, अगर आप अनबायस्ड होके सोचे, खाली मैं इस चार्ट को देख के अभी सोचूं कौन क्या बोल रहा है उसको देख के ना भी सोचूं, तो जब इस टाइप का प्राइस चार्ट होता है ना जनरली, कि जहाँ पे आपका जो, जो बड़ा ट्रेंड है यहाँ पे, क्योंकि हम वीकली चार्ट की बात कर रहे हैं, जब इस टाइप का प्राइस चार्ट होता है एक बार बहुत तेज़ी से गिरा, और ये जो अभी फ़िलहाल हो रहा है ना वो कंसोलिडेशन है, क्योंकि अगर अपसाइड होना होता ना तो ये ऐसा गिरता फिर ऐसे चढ़ जाता। अगर ये इंडिकेशन नहीं है तो ये जो कंसोलिडेशन है ना, और अगर ये नहीं टिका तो फिर से ऐसा गिर सकता है, ये प्रॉब्लम है यहाँ पे। अब ये होता है नहीं होता है बात की बात है, लेकिन मैं जो ट्रेंड का जो फ्लो रहता है उसके बारे में डिस्कस कर रहा हूँ। और इसमें कोई भी ये नहीं है कि इसमें ये हो सकता है वो हो सकता है, जो भी हो सकता है होगा, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि ये अगर इसी तरीके से अंडर परफॉर्म करता रहा तो एक टाइम के बाद यहाँ पे जो अंडर परफॉर्मेंस है ना वो करेक्शन में तब्दील हो जाएगा। बहरहाल जो हम पॉजिटिविटी की बात कर रहे हैं, लेकिन ये बात आपको ध्यान में रखना है, आपका शेयर का जो ट्रेंड है बहुत कुछ एक्सप्लेन कर देता है। तो यहाँ पे आप देखिए जो ब्रेकआउट मैं बोल रहा हूँ वो कब होगा, जब शेयर 21.2, इक्कीस दशमलव दो शून्य और पच्चीस रुपये के ऊपर, 25 के ऊपर ये सस्टेन करे। इन दोनों लेवल के ऊपर सस्टेन किया तो यहाँ पे ब्रेकआउट की पॉसिबिलिटी है। मीनवाइल जो सबसे इम्पोर्टेंट लेवल है डाउन साइड में वो है यहाँ पे देखिए आप सोलह रुपये का। अगर ये सोलह रुपये के नीचे गिरा, अगर YES BANK का चार्ट सोलह रुपये के नीचे गिरा तो यहाँ पे करेक्शन फिर से शुरू हो जाएगा। तो यहाँ पे एंथुजियाज़म अपने तरफ है, अपने जगह तक रखिए, लेकिन यहाँ पे अननेसेसरी चीज़ें मत कीजिए, आपको बहुत बड़ी दिक्कत हो सकती है। क्योंकि यहाँ पे सिर्फ रेंज ब्रेकआउट वाली बात नहीं है, यहाँ पे इतने सारे कॉशंस है कि आपको हर एक चीज़ देख के और समझ के उसके बाद करना पड़ेगा। देखिए हर एक चीज़ का पर्पस होता है, अगर आप बिना पर्पस के इस पे काम कर रहे हैं तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है, राइट। तो यहाँ पे अगर पच्चीस रुपये के ऊपर जाता है, यहाँ पे इफ़ बहुत बड़ा इफ़ एंड बट है, तो पच्चीस रुपये के ऊपर जाता है तो आने वाले सालों में जो ऊपर का रेंज खुल सकता है ना वो खुल सकता है 76 से 88 के बीच में।
अब यहाँ पे बात समझिए, ये अभी नहीं होगा, ये शायद अब ये कितना महीना लगे, कितने हफ्ते लगे, कितने साल लगे ये प्राइस को परफॉर्म होने में, वो अब बात और है। लेकिन ये अगर 88 तक आया, इवन 100 तक भी आया और वहाँ पे भी फंस गया ना, तो आप समझ लीजिए कि ये खाली एक डेड कैट बाउंस ही होगा अगर लॉन्गर टर्म टाइम फ्रेम में। क्योंकि मैं फिर से बोल रहा हूँ कि अगर इसको बड़ा मूव दिखाना है तो ये जैसा गिरा ना, उससे दुगने वेग के साथ, उतने उसके दुगने मोमेंटम के साथ बाउंस बैक होना चाहिए, जो कहीं से भी नहीं दिखाई दे रहा है। अगर ये ऐसा बाउंस बैक है जो अगले 10-15 साल में आने वाला है, तब तो आप देखिए कि कितना समय लग सकता है। बहुत शेयर होते हैं जो धीरे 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 धीरे, जैसे अगर आप IT के सेक्टर का चार्ट देखेंगे, जो बहुत सारे अच्छे शेयर्स हैं जो साल 2000 में अपना हाई बनाए थे, उसके बाद अगला हाई आते आते 2020, 21, 22 आगे 20 साल का डिफरेंस आ गया। तो क्या ये उनमें से है एक प्राइस चार्ट? मैं ओवरऑल बैंकिंग की बात नहीं कर रहा हूँ, yes bank की बात कर रहा हूँ। तो यहाँ पे बहुत सारे क्वेश्चंस हैं। फिलहाल सिंपली आप देखिए, ये जो है एक बाउंस बैक है, उससे ज़्यादा इसको आप मत लीजिए। अगर पच्चीस रुपये के ऊपर गया और सस्टेन किया तो 76 से 88 तक जा सकता है। अब ये कितना सस्टेन होता है, कितना ही नहीं होता है, ये बहुत ज़्यादा क्वेश्चनेबल है। उसका रीज़न यही है क्योंकि यहाँ पे ट्रेंड में कुछ ऐसा नहीं दिखता है जो इस ट्रेंड को स्ट्रेंथ दे रहा हो। मीनवाइल अगर सोलह रुपये के नीचे जाता है तो यहाँ पे करेक्शन फिर से शुरू हो जाएगा, ये भी आप बात ध्यान रखिए। So this is the end of the video, thanks for watching.